हमारे जीवन में भाषा का बहुत महत्व होता है, क्योंकि भाषा के माध्यम से ही हम अपनी भावनाओं को बयां कर पाते हैं और एक दूसरे से बात करते हैं। हर देश की अपनी अलग भाषा होती है। हमारे देश में तो अलग अलग राज्यों की कई भाषाएँ हैं, जिसे वहाँ की मातृभाषा कहा जाता है। अर्थात जन्म के बाद मनुष्य जो पहली भाषा सीखता है, वो उसकी मातृभाषा कहलाती है। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस 21 फरवरी को मनाया जाता है, जिसका उद्देश्य दुनिया भर में मातृभाषाओं के संरक्षण और प्रचार प्रसार के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाना था। भाषा संचार का साधन होने के साथ साथ हमारी सामाजिक और सांस्कृतिक पहचान भी है। अगर हम भारत की बात करें तो हमारे देश में कई भाषाएँ बोली जाती हैं, जो हर राज्य और उसमें रहने वाले लोगों की पहचान बनती है। आज 21 फरवरी 2024 को विश्व स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया जाता है। 1999 में संयुक्त राष्ट्र शैक्षिकी वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन यूनेस्को की महासभा द्वारा पारित होने के बाद साल 2000 से इसे 21 फरवरी को मनाया जा रहा है। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस के लिए इस साल की थीम बहुभाषी शिक्षा है, पीढ़ीगत शिक्षा का आधार है। पूर्वी पाकिस्तान, या जो अब बांग्लादेश है, की राजधानी को ढाका कहा जाता था। उन्नीस सौ बावन में वहाँ के कार्यकर्ताओं और छात्रों ने उर्दू को एकमात्र आधिकारिक भाषा के रूप में अपनाने के खिलाफ प्रदर्शन किया। उस समय शांतिपूर्ण प्रदर्शन पर जब पुलिस ने गोलियाँ चलाई थी, जिसमें कई लोगों की मौत हो गई थी। 1999 में बंगाली भाषा आंदोलन के महत्व को मान्यता देने के लिए यूनेस्को द्वारा अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया गया। तब से संस्कृति को संरक्षित और प्रसारित करने के एक रूप में मातृभाषाओं को प्रोत्साहित करने के लिए इस दिन को मनाया जाता है।